Good morning everyone. Once again, I welcome you to my YouTube channel God Humanities Classes. Today we discuss the important articles of the Indian Constitution. आज हम संविधान के महत्वपूर्ण अनुच्छेदों का वर्णन करेंगे। भारत देश आपको पता है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ और जो पूर्ण स्वतंत्रता थी वो भारत को 26 जनवरी 1950 को मिली, जब हमने अपने देश का संविधान लागू कर दिया। हालांकि देश का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हो गया था, लेकिन 26 जनवरी जो एक ऐतिहासिक दिन था भारत के इतिहास के अंदर, क्योंकि 26 जनवरी 1930 को भारत वासियों ने अपना पहला स्वतंत्रता दिवस जो पूर्ण स्वराज्य दिवस था वो मनाया था। इसलिए भारत सरकार ने 26 जनवरी 1950 को भारत देश का संविधान लागू किया। जब मूल संविधान बना तो उस समय तीन सौ पचानवे अनुच्छेद, 22 भाग और 8 अनुसूचियां थी। 395 articles, 22 chapters and 8 schedules. But at present we have 470 articles, 25 chapters and 12 schedules. वर्तमान में आज हमारे पास 470 अनुच्छेद, 25 भाग और 12 अनुसूचियां हो गई हैं। हम एक एक भाग को और इम्पोर्टेंट जितने भी आर्टिकल्स हैं उनको लेकर अभी हम क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले भाग एक की बात करेंगे जिसके अंदर है संघ एवं उसका राज्य क्षेत्र। आपको पता है India is a union of states, Bharat को राज्यों का संघ कहा गया है। To give respect to its diversities, आंतरिक विविधताओं का सम्मान करने के लिए भारत में संघवाद जैसे शब्दों का कहीं पर भी इस्तेमाल नहीं है। और अनुच्छेद जो एक है उसमें भारत को क्या कहा गया है, राज्यों का संघ कहा गया है। तो जो आपका अनुच्छेद एक है इसमें क्या कहा गया है कि भारत क्या है, राज्यों का संघ है। India is a union of states. अनुच्छेद दो, इसमें नए राज्यों का प्रवेश। आपको पता है बहुत से ऐसे राज्य हैं जिनको आज़ादी के बाद भारत संघ के अंदर प्रवेश दिया गया, जैसे गोवा है, जैसे सिक्किम है। अनुच्छेद तीन, राज्यों के क्षेत्रों की सीमाओं और नामों में परिवर्तन करने का अधिकार भारत की संसद को होता है। तो ये भाग एक है जिसके अंदर अनुच्छेद एक, दो और तीन काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इनसे रिलेटेड कई बार क्वेश्चंस आए हैं। अब बात करते हैं भाग दो की। भाग दो जिसमें अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक जो नागरिकता संबंधी प्रावधान है वो दिए गए हैं कि भारत देश के अंदर नागरिकता कैसे प्राप्त की जा सकती है, इन सभी का जो प्रावधान है वो भाग दो में अनुच्छेद पाँच से ग्यारह के अंदर वर्णित है। भाग तीन, भाग तीन मौलिक अधिकारों से संबंधित है और भाग तीन के अंदर अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक मौलिक अधिकारों का वर्णन है।
मूल संविधान के अंदर मौलिक अधिकारों की संख्या सात थी, वर्तमान में मौलिक अधिकारों की संख्या छः है, क्योंकि संपत्ति का अधिकार जिसको राइट टू प्रॉपर्टी कहा जाता था उसको चवालीसवें संवैधानिक संशोधन के द्वारा मौलिक अधिकारों की सूची से हटा दिया गया। आज जो हमारे पास छह मौलिक अधिकार हैं, जैसे राइट टू इक्वालिटी है, समानता का अधिकार, राइट टू फ्रीडम स्वतंत्रता का अधिकार, राइट टू अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन शोषण के विरुद्ध अधिकार, शैक्षणिक व सांस्कृतिक अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ जिसको हम क्या कहते हैं, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। और अगर क्वेश्चन आ जाए कि मौलिक अधिकार हमने कौन से देश से लिए हैं, तो वो लिए हैं यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। और ये भाग तीन के अंदर वर्णित है। काफ़ी बार प्रतियोगिता जो क्वेश्चंस होते हैं, जो प्रश्न आते हैं, परीक्षाएं होती हैं, उनके अंदर काफ़ी बार ये पूछा जाता है कि मौलिक अधिकारों का वर्णन भारत के किस भाग के अंदर वर्णित है। नेक्स्ट आपका आता है भाग चार ए, और उसके अंदर भी जो आपका आर्टिकल 51 ए है, इसके अंदर क्या है, मौलिक कर्तव्य है। एक देश के नागरिक होने के संबंधी हम अधिकारों की मांग करते हैं, लेकिन हमारे कुछ कर्तव्य भी होते हैं जिनको हम देश के प्रति निभाते हैं। और ये जो मौलिक कर्तव्य हैं ये हमने कहाँ से लिए हैं, रूस से लिए हैं। मौलिक कर्तव्यों को स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर वर्ष 1976 में बयालीसवें संवैधानिक संशोधन के तहत भारतीय संविधान में क्या किया गया, शामिल किया गया। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में सब कब शामिल किया गया, तो आपका उत्तर होगा 1976। कौन सी समिति थी, तो स्वर्ण सिंह समिति थी, जिसके सिफारिश के ऊपर भाग चार ए के अंदर अनुच्छेद इक्यावन ए में मौलिक कर्तव्यों का क्या किया गया है, वर्णन किया गया है। और वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या जो है वो ग्यारह है। नेक्स्ट आता है नीति निर्देशक सिद्धांत। अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक भारत के संविधान में नीति निर्देशक सिद्धांतों का वर्णन है। और ये जो नीति निर्देशक, जो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हैं, ये कौन से देश के संविधान से लिए गए हैं, ये आयरलैंड देश के संविधान से लिए गए हैं। तो ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि नीति निर्देशक सिद्धांत जो हैं वो कौन से देश से लिए गए हैं, आयरलैंड से लिए गए हैं, और किस अनुच्छेद के तहत इनका वर्णन है, अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक। इन नीति निर्देशक सिद्धांतों का जो वर्णन है वो भारतीय संविधान के भाग चार में वर्णित है। भाग चार। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो हैं ये मैं अभी आपको करवा रहा हूँ। एक एक क्वेश्चंस को आपको अच्छे से क्या करना है, लर्न करना है।
नेक्स्ट आता है भाग पाँच और भाग छः। देखिए, मैंने थोड़ा सा आसानी से समझने के लिए राष्ट्रपति और राज्यपाल दोनों ही संवैधानिक मुखिया होते हैं। अगर देश के संवैधानिक मुखिया की बात करते हैं तो वो होते हैं हमारे देश के महामहिम राष्ट्रपति जी, और राज्य के अगर संवैधानिक मुखिया अगर आपसे पूछा जाए तो कौन होते हैं? राज्यपाल। राज्यपाल जिसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राष्ट्रपति जी के द्वारा की जाती है। देश के सर्वप्रथम नागरिक भी कौन होते हैं? हमारे देश के राष्ट्रपति। तो भाग पाँच में बावन अनुच्छेद से लेकर एक सौ इक्यावन तक और भाग छः अनुच्छेद एक सौ बावन से और दो सौ सैंतीस तक जो इम्पोर्टेंट आपके आर्टिकल्स हैं उनके बारे में हम यहाँ पर क्या करने वाले हैं, आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले राष्ट्रपति का पद। राष्ट्रपति जिसको देश का कॉन्स्टिट्यूशनल हेड कहा जाता है, उनकी जो पद है वो अनुच्छेद बावन के तहत हमारे संविधान में वर्णित है। राष्ट्रपति की शक्तियां और कार्यों का वर्णन अनुच्छेद तिरपन के अंदर वर्णित है और इनका जो चुनाव होता है, कौन सी जो आपका proportional representation system with single transferable vote system के द्वारा जो भारत के राष्ट्रपति जी का चुनाव होता है वो अनुच्छेद चौवन के अंदर क्या है, वर्णित है। इसी तरीके से अगर हम राज्यपाल जी के बारे में बात करें जो हमारे राज्य के संवैधानिक मुखिया होते हैं, अनुच्छेद एक सौ तिरपन में राज्यपाल का पद वर्णित है। अनुच्छेद एक सौ चौवन के अंदर उनकी शक्तियां एवं कार्यों का वर्णन किया गया है और अनुच्छेद 155 में उनका जो निर्वाचन है उसकी प्रक्रिया का वर्णन है। तो ये दोनों ही हमारे देश के महत्वपूर्ण पद होते हैं, राष्ट्रपति और राज्यपाल। राज्यपाल राज्य का संवैधानिक मुखिया होता है, राष्ट्रपति देश का संवैधानिक मुखिया होता है। नेक्स्ट जो आपका आर्टिकल है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वो है अनुच्छेद इकसठ। अनुच्छेद इकसठ के तहत महाभियोग प्रक्रिया, जिस प्रक्रिया के द्वारा हम किसको हटाते हैं, राष्ट्रपति को उनके पद से पद मुक्त करते हैं, वह अनुच्छेद कौन सा होता है, अनुच्छेद इकसठ। इस प्रक्रिया के तहत हम राष्ट्रपति को पद मुक्त करते हैं। नेक्स्ट आता है अनुच्छेद बहत्तर। आपको पता होना चाहिए कि हमारे देश के अंदर राष्ट्रपति जो है उनके पास असीम शक्तियां हैं, जिसके तहत वो किसी भी व्यक्ति को क्षमादान कर सकते हैं, किसी की भी फांसी की सज़ा को क्या कर सकते हैं, माफ़ कर सकते हैं। तो ये जो क्षमादान की शक्ति है ये उनको कौन से अनुच्छेद के तहत मिली है, अनुच्छेद बहत्तर के तहत दी गई है। नेक्स्ट आता है very important question related to competitive examination, article 123 related to ordinance, अध्यादेश की शक्ति। कई बार ऐसा समय होता है कि देश के अंदर संसद का सत्र नहीं चल रहा होता है और उस समय देश को एक कानून की ज़रूरत पड़ जाती है, तो मंत्रिमंडल जो सलाह देती है, जिस सलाह के आधार पर अनुच्छेद 123 के तहत राष्ट्रपति क्या करते हैं, अध्यादेश जारी करते हैं और अध्यादेश एक कानून की भांति ही क्या करता है, कार्य करता है।
राष्ट्रपति द्वारा जो अध्यादेश जारी किया जाता है उसको संसद के सत्र के शुरू होने से छः सप्ताह के अंदर अगर उसको स्वीकृति नहीं मिलती है तो वह अध्यादेश क्या हो जाता है, निष्प्रभावी हो जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं कि अध्यादेश कितने सप्ताह तक, कितने समय तक प्रभावी रहता है संसद के सत्र शुरू होने से, तो इसका उत्तर होगा छः सप्ताह। क्या उत्तर होगा? छः सप्ताह। नेक्स्ट आपका जो आर्टिकल है 143, अनुच्छेद 143 के तहत Supreme Court से सलाह लेने का राष्ट्रपति जी का क्या होता है, अधिकार होता है। और ये आपको ध्यान रखना है कि Supreme Court ने कोई सलाह दे दी, मान लेते हैं कोई भी पब्लिक अफेयर्स के ऊपर राष्ट्रपति जी ने सलाह मांगी Supreme Court से, तो ज़रूरी नहीं है कि Supreme Court की दी हुई सलाह को कौन माने, राष्ट्रपति माने। ये राष्ट्रपति के ऊपर निर्भर करता है कि राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दी गई जो सलाह है उसको माने या ना माने। तो ये इंपॉर्टेंट आपके आर्टिकल्स हैं related to the president of India. Next पद आता है उपराष्ट्रपति। उपराष्ट्रपति पद का वर्णन अनुच्छेद तिरसठ के अंदर वर्णित है और अनुच्छेद चौंसठ के अंदर लिखा हुआ है कि राज्यसभा के सभापति के रूप में राष्ट्रपति क्या करते हैं, कार्य करते हैं। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं कि उपराष्ट्रपति पद का अपना कोई वेतन नहीं होता है। उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति को राज्यसभा के सभापति के रूप में क्या मिलता है, वेतन मिलता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको पता होना चाहिए कि वाइस President पोस्ट का कोई सैलरी नहीं होता है। वाइस President को को ऑफिशियो चेयरमैन ऑफ राज्यसभा के रूप में क्या मिलती है, सैलरी मिलती है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और मैं आपको बता देता हूं कि मान लेते हैं राष्ट्रपति जी को अगर अपना क्या देना हो, रिजाइन करना हो, तो वो किसको देंगे, उपराष्ट्रपति को देंगे। ये भी आपको ध्यान रखना चाहिए कि अगर राष्ट्रपति की मृत्यु हो गई या उन्होंने रिजाइन कर दिया तो छः महीने के अंदर चुनाव करवाना क्या है, अनिवार्य है, नए राष्ट्रपति का चुनाव। तब तक उपराष्ट्रपति क्या करते हैं, कार्यवाहक राष्ट्रपति का क्या करते हैं, कार्य करते हैं। और मान लेते हैं अगर उपराष्ट्रपति मना कर देते हैं तो सर्वोच्च न्यायालय का जो सबसे सीनियर मुख्य न्यायाधीश जो होता है वो कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में क्या करता है, कार्य करता है। नेक्स्ट हम फिर पोस्ट को उठाते हैं प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री। ये एक्चुअल जो लीडर होते हैं गवर्नमेंट के, आ, चाहे ये नेशनल लेवल की बात करें तो यहाँ पर नरेंद्र मोदी जी को रख सकते हैं, यहाँ मुख्यमंत्री की बात करें तो मनोहर लाल खट्टर जी को रख सकते हैं। अनुच्छेद चौहत्तर के अंदर क्या लिखा गया है, मंत्रिमंडल, कि एक देश के अंदर एक क्या होगा, मंत्रिमंडल होगा। जो राष्ट्रपति को क्या करेगा? राष्ट्रपति को सहायता देगा, ठीक है। और अनुच्छेद 75 के अंदर लिखा गया है कि ये जो आपका कैबिनेट है इसका हेड कौन होगा? प्रधानमंत्री। ये भी आपको पता होना चाहिए कि अनुच्छेद 75 के अंदर इस मंत्रिमंडल का जो नेता होता है वो कौन होता है? प्रधानमंत्री। और अनुच्छेद 76 के अंदर महान्यायवादी का क्या किया गया है? वर्णन किया गया है। कौन होता है महान्यायवादी? महान्यायवादी जो आपके भारत सरकार का क्या होता है? विधि अधिकारी होता है, कानून का जानकार होता है, कानून संबंधी सलाह देने वाला जो होता है वो कौन होता है? आपका महान्यायवादी, जिसको हम इंग्लिश में अटॉर्नी जनरल के नाम से जानते हैं। तो अटॉर्नी जनरल भारत सरकार का क्या होता है? विधि अधिकारी होता है। ना तो वह मंत्रिमंडल का हिस्सा होता है और ना ही संसद का वह क्या होता है? हिस्सा होता है। और इस महान्यायवादी की जो नियुक्ति करता है वो कौन करता है? राष्ट्रपति करता है, ये ध्यान रखना है। और महान्यायवादी बनने के लिए जो भी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए वो सेम टू सेम सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश बनने के लिए जो आपकी योग्यता होती है वही महान्यायवादी ऑडिटर जनरल बनने के लिए होनी चाहिए। तो अटॉर्नी जनरल, सॉरी ऑडिटर नहीं, अटॉर्नी जनरल, तो ये आपको क्या होना चाहिए? याद होना चाहिए। वर्तमान के अंदर जो हमारे के के वेणुगोपाल हैं वो हमारे क्या है? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है। कौन है? Attorney general of India. Next आता है मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री राज्य स्तर का जो सरकार का मुखिया होता है उसको मुख्यमंत्री के नाम से जानते हैं। अनुच्छेद एक के अंदर यहाँ पर भी मंत्रिमंडल होती है और अनुच्छेद एक के अंदर मुख्यमंत्री पद का वर्णन है जो मंत्रिमंडल का नेता होता है। जैसे अनुच्छेद छिहत्तर के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट को आ, कानून जानकारी देने के लिए यहाँ पर कौन होता है? यहाँ पर महान्यायवादी होते हैं। उसी तरीके से अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के अंदर कौन होता है? महाअधिवक्ता। कौन होता है? महाअधिवक्ता, जिसका वर्णन किसके अंदर है? अनुच्छेद एक सौ पैंसठ के अंदर है। वह राज्य का सर्वोच्च कानून अधिकारी होता है जिसकी नियुक्ति, अब देखो महान्यायवादी की नियुक्ति किसने की? राष्ट्रपति ने की। महाधिवक्ता की कौन करेंगे? राज्यपाल। कौन करेंगे? राज्यपाल। तो राज्यपाल क्या करते हैं? महाधिवक्ता की क्या करते हैं? नियुक्ति करते हैं। और महाधिवक्ता बनने के लिए वही योग्यताएं होनी चाहिए जो एक हाई कोर्ट का जज बनने के लिए क्या होती है? योग्यताएं होती है। तो ये आपको क्या करना है? ध्यान रखना है। और जैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल दे दूं कि हरियाणा राज्य के जो अधिवक्ता है एट प्रेजेंट वो बलदेव राज महाजन जी हैं। कौन है? बलदेव राज महाजन। तो महान्यायवादी कौन होता है? जो सेंट्रल केंद्र सरकार का विधि अधिकारी होता है और राज्य सरकार का विधि अधिकारी कौन होता है? महाधिवक्ता। तो ये आपको क्या करना है? लर्न करना है। नेक्स्ट हम बात करेंगे संसद और विधानमंडल। संसद जो महत्वपूर्ण इकाई है कानून बनाने की, जो केंद्र स्तर पर काम करती है। विधानमंडल यह भी कानून बनाने की इकाई है जो राज्य स्तर पर क्या करती है? काम करती है। तो सबसे पहले अनुच्छेद उनासी के तहत हमारे देश के अंदर संसद है। संसद के तीन महत्वपूर्ण अंग हैं, राष्ट्रपति, राज्यसभा और लोकसभा। संसद के दो महत्वपूर्ण सदन हैं। अनुच्छेद 80 के तहत जो उच्च सदन है राज्यसभा का वर्णन है। अनुच्छेद इक्यासी में लोकसभा का वर्णन है, जिसको निम्न सदन भी कहा जाता है। इसकी एक सिंपल सी ट्रिक, सरल नाम से हम इसको याद कर सकते हैं। स से संसद, र से राज्यसभा और ल से लोकसभा, 79, 80 एंड 81। इसी तरीके से विधानमंडल की अगर हम बात करें तो अनुच्छेद 168 के तहत विधानमंडल हर राज्य के अंदर एक क्या होती है? विधानमंडल होती है। अनुच्छेद 170 के तहत विधानसभाएं क्या है? विधानसभा। और अनुच्छेद 175 विधान परिषद। विधानसभा लाइक एज द लोकसभा, जिसको स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली कहते हैं, और लेजिस्लेटिव जो काउंसिल होती है लाइक एज द राज्यसभा। हमारे 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। वर्तमान में केवल 6 ऐसे राज्य हैं जहां राज्य विधान परिषद है। जम्मू और कश्मीर जो आज एक केंद्र शासित प्रदेश है, वहां विधान परिषद को हटा दिया गया है। वर्तमान में 6 ऐसे कौन-कौन से राज्य हैं? तेलंगाना, बिहार, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक व आंध्र प्रदेश। अभी आंध्र प्रदेश की राज्य विधानसभा ने भी यह प्रस्ताव पास कर दिया है कि हमें लेजिस्लेटिव काउंसिल की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अभी तक आंध्र प्रदेश से विधान परिषद इकाई को समाप्त नहीं किया गया है। तो ये आपको क्या करना है? लर्न करना है। नेक्स्ट, अनुच्छेद सौ हंड्रेड, निर्णायक मत देने का अधिकार। निर्णायक मत, जैसे लोकसभा स्पीकर है, लोकसभा के अंदर मान लेते किसी प्रस्ताव पर वोटिंग होती है और वो टाई हो जाता है, जैसे बराबर बराबर 50-50 पे हो जाता है, उस समय निर्णायक मत देने का अधिकार लोकसभा स्पीकर को होता है और उसका वर्णन कौन से अनुच्छेद के तहत है? अनुच्छेद 100 के तहत है। अनुच्छेद 108 के अंदर संयुक्त अधिवेशन है, ज्वाइंट सेशन। कई बार साधारण विधेयक को लेकर लोकसभा और राज्यसभा के बीच मतभेद हो जाते हैं, तो उन मतभेदों को क्या करने के लिए, शॉर्ट आउट करने के लिए संयुक्त अधिवेशन राष्ट्रपति जी के द्वारा बुलाया जाता है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन से क्वेश्चन निकल रहा है। संयुक्त अधिवेशन को कौन बुला सकता है? राष्ट्रपति। कौन बुला सकता है? राष्ट्रपति। और संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा स्पीकर। कौन करता है? लोकसभा स्पीकर। यहां पर मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूं, जरा ध्यान से सुनना है कि ज्वाइंट सीटिंग के अंदर मान लेते हैं उस प्रस्ताव पर वोटिंग हुई और वह जॉइंट सीटिंग के टू बाई थर्ड से क्या हो जाता है, अगर वो पास हो जाता है तो वह बिल सीधा कहाँ चला जाएगा, राष्ट्रपति की जो टेबल है उसके ऊपर चला जाएगा और राष्ट्रपति जैसे ही उसके ऊपर हस्ताक्षर करेंगे वह बिल क्या बन जाएगा, एक कानून बन जाएगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो मैंने अभी आपको ये बताया है। आप अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकॉन को प्रेस कर लेना है ताकि जो भी डेली मैं आपको वीडियो बनाऊं वो आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाए। वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। नेक्स्ट आपका जो आर्टिकल है 110, अनुच्छेद 110 में धन विधेयक है। अब धन विधेयक से संबंधित भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपको बता रहा हूं कि धन विधेयक को केवल लोकसभा के अंदर प्रस्तुत किया जा सकता है। कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसको कौन बताता है? लोकसभा स्पीकर। ये भी आपको ध्यान रखना है। और किसी भी धन विधेयक को प्रस्तुत करने से पहले किसकी स्वीकृति जरूरी है? राष्ट्रपति जी की स्वीकृति बहुत जरूरी है, ये भी आपको पता होना चाहिए। अब धन विधेयक के अंदर सरकार कोई भी टैक्स से रिलेटेड कोई भी प्रपोजल आती है तो कोई बोरोइंग करती है तो वो किसके अंदर आता है? धन विधेयक के अंदर आता है। ध्यान रखना क्योंकि नेक्स्ट इससे ही थोड़ा सा रिलेटेड है अनुच्छेद 117 जिसको वित्त विधेयक कहा जाता है। तो वित्त विधेयक के अंदर एक्सपेंडिचर होता है, खर्चा जो होता है उसका सारा जो आ, लेखा जोखा होता है वो वित्त विधेयक के अंदर एक सौ अनुच्छेद 117 के तहत होता है। अनुच्छेद 112 बजट, आपको पता है हमारा फाइनेंशियल ईयर 1 अप्रैल से शुरू होकर 31 मार्च तक चलता है, जिसमें पूरे वर्ष का लेखा जोखा होता है। अनुच्छेद 116 इसी से रिलेटेड है, लेखा अनुदान। देखो कई बार बजट के अंदर कुछ खर्चे छूट जाते हैं और उन खर्चों को पूरा करने के लिए अलग से जो भी प्रस्ताव लाए जाते हैं, जो भी बिल लाया जाता है, उसको क्या कहा जाता है? लेखा अनुदान कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको सारे के सारे क्या करने हैं, लर्न करने हैं। नेक्स्ट आपके आते हैं supreme court and high court. As you know India has integrated judicial system, जिसके टॉप में कौन होता है? सर्वोच्च न्यायालय, और फिर कौन होते हैं? हाई कोर्ट्स होते हैं। कौन होते हैं? हाई कोर्ट्स। मैं नेक्स्ट अलग-अलग वीडियो में जितने भी वीडियो बनेंगी आगे एक एक टॉपिक को लेकर, जैसे सर्वोच्च न्यायालय को लेकर मैं वीडियो बनाऊंगा, उच्च न्यायालयों को लेकर मैं वीडियो बनाऊंगा, लेकिन आज केवल हम अनुच्छेदों के ऊपर ही क्या करेंगे, बात करेंगे। अनुच्छेद 124 के तहत सर्वोच्च न्यायालय का गठन किया गया है। अनुच्छेद 131 में सर्वोच्च न्यायालय के अधिकार, बहुत से अधिकार होते हैं, अपीलीय क्षेत्राधिकार होता है, प्रारंभिक क्षेत्राधिकार होता है, ये बहुत से अधिकार होते हैं जो अनुच्छेद 131 के अंदर क्या है, वर्णित है। नेक्स्ट आता है अनुच्छेद 148, कैग की नियुक्ति, comptroller auditor general of India. कल जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपको बताया था श्री गिरीश चंद्र मुर्मू जो है वो एट प्रेजेंट हमारे कैग हैं, comptroller auditor general of India, जिनकी नियुक्ति कौन करते हैं? राष्ट्रपति जी करते हैं।
इसकी पदावधि पद ग्रहण करने की तिथि से छः वर्ष होगी, अर्थात इसका जो कार्यकाल छः वर्ष या इससे पहले अगर ये पैंसठ वर्ष की आयु को प्राप्त कर लेता है तो यह अवकाश ग्रहण करता है। तो आपको ये ध्यान करना है कि comptroller auditor general of India क्या करता है कि भैया जो भी आपका जो करप्शन रिलेटेड है वो सब कुछ कौन करता है, कैग, जो comptroller auditor general of India है वो क्या करते हैं, बताते हैं कि किसी आ, कोई भी आपके जो सरकार के द्वारा चलाई गई कोई नीति है, कोई खर्चा है, उसके अंदर कोई अगर भ्रष्टाचार हुआ है तो उसको भी हमें कैग के द्वारा पता लगता है। कैग का जो महत्वपूर्ण कार्य क्या है कि भारत या भारत के किसी भी क्षेत्र के अंदर जो संचित निधि से कोई भी खर्चा हुआ है वह कानून के अनुसार हुआ है या नहीं, इसकी जो संप्रेक्षा करता है वो कौन करता है, कैग करता है। हाई कोर्ट्स, आपको ये याद होना चाहिए कि वर्तमान में 25 उच्च न्यायालय हैं हमारे देश के अंदर, ये ध्यान रखना है आपको। अनुच्छेद 214 के अंदर राज्यों के लिए उच्च न्यायालयों का गठन है और उच्च न्यायालय का गठन किस तरह का होगा ये अनुच्छेद 216 के तहत दिया गया है। नेक्स्ट जो आर्टिकल्स हैं वो रिलेटेड सेंटर स्टेट रिलेशंस हैं। अनुच्छेद दो सौ उनचास, राज्य सूची विषय पर कानून बनाने की शक्ति केंद्र सरकार के पास। देखिए भारत देश के अंदर जो संघवाद है उसके अंदर शक्तियों का विभाजन तीन जो लिस्ट है, तीन सूचियां उनके तहत किया गया है। यूनियन लिस्ट संघ सूची, स्टेट लिस्ट राज्य सूची और तीसरी आपकी है समवर्ती सूची। और जो शेष बची हुई सब विषय हैं उनको अवशिष्ट शक्तियों के अंदर शामिल किया गया है। संघ सूची पर केवल और केवल केंद्र सरकार कानून बना सकती है जिसके अंदर विषयों की संख्या सौ है। और राज्य सूची में विषयों की संख्या इकसठ है, केवल राज्य सरकार कानून बना सकती है। और समवर्ती सूची जिसके अंदर विषयों की संख्या बावन है, वहाँ पर केंद्र व राज्य सरकार दोनों ही क्या बना सकती हैं, कानून बना सकती हैं। लेकिन अगर समवर्ती सूची के ऊपर दिए गए विषयों पर अगर कानूनों में मतभेद होता है तो केंद्र सरकार द्वारा बनाया गया कानून ही क्या होता है, लागू होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये जो बातें हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। और नेक्स्ट जो मैं बता रहा हूँ अवशिष्ट शक्तियाँ, अवशिष्ट शक्तियाँ जो हैं वो केंद्र सरकार के हाथों में होती है। कौन सरकार के हाथों में होती है? केंद्र सरकार। अवशिष्ट शक्तियाँ जो हैं वो हमने कनाडा के संविधान से ली है। तो राज्य सूची विषय पर कानून बनाने की शक्ति केंद्र सरकार के पास कब आती है? तब वह कोई भी विषय जो है वो राष्ट्रीय महत्व वाला क्या हो जाता है, घोषित हो जाता है। नेक्स्ट आता है अनुच्छेद 250, आपातकाल के दौरान राज्य सूची पर विषय जो होते हैं उन पर कानून बनाने की जो शक्ति आती है वो केंद्र सरकार के पास आ जाती है। नेक्स्ट है अनुच्छेद दो सौ बासठ, ये अनुच्छेद जो दो सौ बासठ है ये नदी जल बंटवारे से रिलेटेड है। कई बार हमने देखा है जैसे एस वाई एल हरियाणा और पंजाब के बीच में एस वाई एल जो आपका सतलुज यमुना लिंक नहर है उससे रिलेटेड काफ़ी बड़ा एक विवाद काफ़ी सालों से चल रहा है। तो अंतर्राज्यीय जो नदी जल विवाद है इनसे संबंधित जो है दो सौ बासठ अनुच्छेद के अंदर क्या है वर्णन है, किस तरीके से इनका क्या करना है, जो सॉल्यूशन है वो करना है। अनुच्छेद दो सौ तिरसठ अंतर्राज्यीय परिषद, विभिन्न राज्यों के बीच में जो झगड़े होते हैं उनको निपटारे के लिए अंतर्राज्यीय परिषद का क्या किया जाता है, गठन किया जाता है। अनुच्छेद दो सौ तिरसठ के तहत जिस अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया गया है उसकी जो स्थापना है वह केंद्र व राज्य के बीच में समन्वय को स्थापित करने के लिए राष्ट्रपति क्या कर सकता है, एक अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना कर सकता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना कौन करता है, राष्ट्रपति करता है। और सर्वप्रथम भारत के अंदर 1990, जून 1990 के अंदर सर्वप्रथम अंतर्राज्यीय परिषद की क्या की गई थी, स्थापना की गई थी। नेक्स्ट आता है अनुच्छेद 280, वित्त आयोग। वर्तमान में पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहा है और इसका जो महत्वपूर्ण कार्य होता है distribution of tax between centre and the state government. वर्तमान में जो पंद्रहवां वित्त आयोग है उसके जो अध्यक्ष हैं श्री एन के सिंह हैं। कौन है? श्री एन के सिंह। नेक्स्ट आता है अनुच्छेद 312, जिसके अंदर अखिल भारतीय सेवा का प्रावधान है, जिसके तहत तीन महत्वपूर्ण सेवाएं शामिल हैं, Indian administrative service, IPS Indian police service and IFS। यहाँ आईएफएस का मतलब इंडियन फॉरेस्ट सर्विस। यहाँ पर कंफ्यूजन है, कई बार हम इंडियन फॉरेन सर्विस को इसके अंदर क्या कर लेते हैं, इंक्लूड कर लेते हैं। यहाँ पर इंडियन फॉरेस्ट जो सर्विस है वो अखिल भारतीय सेवा अनुच्छेद 312 के अंदर शामिल है। अनुच्छेद 315 संघ एवं राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग, UPSC like union public service commission और पीसीएस जैसे जो एग्जाम होते हैं, जो संस्थाएं होती हैं, वो अनुच्छेद 315 के तहत वर्णित है। नेक्स्ट है अनुच्छेद 324। हमारा देश एक लोकतांत्रिक देश है जिसके अंदर चुनाव करवाने के लिए निर्वाचन आयोग की क्या है, स्थापना की गई है। हमारे देश के अंदर जो निर्वाचन आयोग है उसका गठन 25 जनवरी 1950 को किया गया और भारत देश के अंदर जो प्रथम चुनाव करवाए गए अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से फरवरी उन्नीस सौ बावन तक करवाए गए। अधिकतर लोगों का ये मानना है कि भारत में प्रथम आम चुनाव सन उन्नीस सौ बावन में हुए, क्योंकि अधिकतर जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज थी उनके अंदर जो इलेक्शन हुए थे वो जनवरी उन्नीस सौ बावन के अंदर हुए थे। इस निर्वाचन आयोग का जो गठन है, प्रावधान है, 324 के तहत किया गया है और भारत के जो प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त थे वो सुकुमार सेन थे और वर्तमान में सुशील चंद्रा जो हैं वो भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। आज भारत का निर्वाचन आयोग मल्टी मेंबर है, तीन मेंबर इसके अंदर होते हैं, एक मुख्य चुनाव आयुक्त होता है और दो अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं। नेक्स्ट आता है आर्टिकल 343।
343 अनुच्छेद के तहत हिंदी को राज्य भाषा का दर्जा दिया गया है, जिसकी लिपि क्या है? देवनागरी। ये आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट आपका आपातकाल एक महत्वपूर्ण विषय है जिस पर आज हम बात करने वाले हैं। अनुच्छेद तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन, तीन सौ साठ ये आपातकाल से संबंधित हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे अनुच्छेद तीन सौ बावन के बारे में। अनुच्छेद तीन सौ बावन जिसको राष्ट्रीय आपातकाल, जल्दी मैं आपातकाल से रिलेटेड एक वीडियो बनाने वाला हूं। जितने भी आज तक जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षाओं के अंदर, वो आपको उसके अंदर मिलेंगे। अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रपति के पास ये संकटकालीन शक्तियां हैं जो जर्मनी के वाइमर संविधान से ली गई हैं। अब ये ध्यान रखना है कि आपातकालीन शक्तियां हमने देश के किस देश के संविधान से ली है? जर्मनी। और ये किसके हाथों में होती है? हमारे देश के राष्ट्रपति जी के हाथों में होती है। अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कब की जाती है? दो, दो कारण हैं। एक है एक्सटर्नल डिस्टर्बेंसेस की भारी आक्रमण हो जाए या आंतरिक गड़बड़ी के कारण हमारे देश के अंदर अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रीय आपातकाल लगाया जा सकता है। भारत देश के अंदर सर्वप्रथम सन उन्नीस सौ बासठ के अंदर राष्ट्रीय आपातकाल लगा जब चीन ने भारत पर आक्रमण किया। दूसरी बार आपातकाल सन उन्नीस सौ इकहत्तर में जब बांग्लादेश की स्वतंत्रता के लिए श्रीमती इंदिरा गांधी ने देश के अंदर राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करवाई। और तीसरी बार जब आपातकाल लगा तो उस समय स्वयं श्रीमती इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी और कुछ लोगों का मानना है कि निजी कारणों के चलते भी, क्योंकि 12 जून 1975 को इलाहाबाद जो हाई कोर्ट था उनके जो जस्टिस थे जगमोहन लाल सिन्हा, ध्यान से सुनिए, जगमोहन लाल सिन्हा ने इंदिरा गांधी ने जो उन्नीस सौ इकहत्तर का चुनाव लड़ा था उस चुनाव को अयोग्य ठहरा दिया। जिस व्यक्ति ने इंदिरा गांधी के खिलाफ याचिका दाखिल की उनका नाम था राजनारायण। 12 जून उन्नीस सौ पचहत्तर को जब ये डिसीजन आया तो ये एक महत्वपूर्ण कारण था कि भारत में पहली बार आंतरिक गड़बड़ी का नाम देकर, हवाला देकर देश के अंदर क्या लगाया गया, आपातकाल लगाया गया। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि देश के अंदर आंतरिक गड़बड़ी के कारण सर्वप्रथम क्या लगा, आपातकाल लगा। 25 जून 1975 को लगा। श्रीमती इंदिरा गांधी की सलाह पर, एडवाइस पर फखरुद्दीन अली अहमद उस समय देश के राष्ट्रपति थे, जिन्होंने हमारे देश के अंदर क्या लगाया था, आपातकाल की घोषणा की थी। हमने बहुत कुछ सीखा आपातकाल से। बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने आपातकाल से संबंधित प्रावधानों में कुछ बदलाव किए और कहा गया कि आंतरिक गड़बड़ी के कारण नहीं, अगर आंतरिक गड़बड़ी में सशस्त्र विद्रोह होता है तब आप क्या कर सकते हैं, देश के अंदर आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं। तो हमारे देश के अंदर अनुच्छेद तीन सौ बावन का आज तक प्रयोग कितनी बार हुआ है? तीन बार। ये आपको ध्यान रखना है। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन राष्ट्रपति शासन लगता है जब देश के अंदर संवैधानिक राज्य की जो आपकी क्या होती है, किसी राज्य की सरकार गिर जाती है या राज्य की सरकार संविधान के नियमों के अनदेखी करके राज्य प्रशासन करती है, तो वहाँ पर केंद्र जो सरकार होती है उनके द्वारा एक एजेंट होता है राज्यपाल, जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो राष्ट्रपति शासन की जो रिकमेंडेशन करता है वो कौन करता है? राज्यपाल करता है, ये आपको ध्यान रखना है। और फिर दोबारा फिर से क्या लग जाता है वहाँ पर? राष्ट्रपति शासन लग जाता है। अगर राज्यपाल क्या करता है, राष्ट्रपति जी को ये क्या कहता है कि आ, आ, निवेदन करता है कि राज्य के अंदर जो सरकारें हैं वो ढंग से कार्य नहीं कर रही हैं, तो राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। अब इससे रिलेटेड मैं आपको एक महत्वपूर्ण प्रश्न आपको बता रहा हूँ और उसका उत्तर भी बताऊंगा कि देश के अंदर पहली बार संवैधानिक आपातकाल या राष्ट्रपति शासन किस राज्य में लगा, तो आपका उत्तर होगा केरल। किस सरकार के खिलाफ लगा? केरल की साम्यवादी सरकार के खिलाफ। उसके मुख्यमंत्री कौन थे? E M E M S Namboodiripad. सन उन्नीस सौ उनसठ के अंदर सर्वप्रथम जवाहरलाल नेहरू की केंद्र सरकार के द्वारा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का मिसयूज किया गया और ई एम एस नंबूदरीपाद जो उस समय केरल के मुख्यमंत्री थे, 1959 के अंदर President रूल लगा दिया गया। ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट अनुच्छेद 360 वित्तीय आपातकाल। आज तक भारत के इतिहास में आज तक वित्तीय आपातकाल की घोषणा नहीं हुई है। ये महत्वपूर्ण प्रश्न मैंने आपको बताए हैं और ये हर कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में आपसे पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है संवैधानिक संशोधन। देश के अंदर संविधान को एक लिविंग डॉक्यूमेंट कहा जाता है, एक सजीव दस्तावेज कहा जाता है। क्यों? क्योंकि हम देश के संविधान के अंदर परिस्थितियों के अनुसार, समय की मांग के अनुसार क्या करते रहते हैं, बदलाव करते रहते हैं। और ये अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अंदर वर्णित है, जिसे हम संविधान संशोधन, और ये संविधान संशोधन हमें किस देश से लिया है? दक्षिण अफ्रीका के संविधान से लिया गया है। तो ये आपको महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आपको याद करना है। कुछ महत्वपूर्ण जो अन्य अनुच्छेद जो बच गए हैं उनके बारे में और बात कर लेते हैं। अनुच्छेद सत्रह, जिसके तहत एंड ऑफ अनटचेबिलिटी, अस्पृश्यता का अंत। प्राचीन समय में भारतीय समाज वर्णों के आधार पर बटा हुआ था, व्यवसाय के आधार पर बटा हुआ था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। शूद्रों के साथ काफ़ी बुरा व्यवहार होता था। और वर्तमान में जब भारत देश आज़ाद हुआ, भारतीयों में जो इस जातिगत जो बीमारी थी उसको ख़त्म करने के लिए संविधान के अनुच्छेद सत्रह के तहत अनटचेबिलिटी का क्या किया गया, एंड किया गया। अनुच्छेद उनतीस के तहत अल्पसंख्यक हितों का संरक्षण। अब देश के अंदर मेजोरिटी तो एक ही ग्रुप है, हिंदू, 78.2 परसेंट, और जितने भी लोग जो बाकी रह गए वो सब अल्पसंख्यक हैं। और अल्पसंख्यकों को जो हितों का संरक्षण संबंधी जो अधिकार है वो अनुच्छेद उनतीस के तहत दिए गए हैं।
अनुच्छेद 40 में पंचायती राज प्रणाली के तहत जितने भी प्रावधान हैं वो वर्णित हैं। और लास्ट जो आपका आर्टिकल है, मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, which are given in the fundamental rights of Indian Constitution, which we known as the right to constitutional remedies, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। It is also called heart and soul of Indian Constitution, heart and soul of Indian Constitution. Who said this? Baba Saheb Bhimrao Ambedkar, who is called the architect of Indian Constitution. क्या होता है ये right to constitutional remedies? Suppose any government or any individual try to violate your fundamental right, अगर कोई सरकार या व्यक्ति आपके स्व-, आपके मौलिक अधिकारों का हनन करता है तो उन मौलिक अधिकारों की सुरक्षा के लिए आप सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय में जाकर शरण ले सकते हैं। ये आपका अधिकार है और ये अधिकार आपको किसके तहत मिला है? अनुच्छेद 32 के तहत, संवैधानिक उपचारों के अधिकार के तहत मिला है। इसलिए इसको heart and soul of Indian Constitution कहा जाता है। अगर मैं अनुच्छेद 32 को मानव शरीर की आत्मा के साथ कंपैरिजन करूं तो गलत नहीं होगा। अगर मूल अधिकार हमारी शरीर है तो अनुच्छेद 32 जो है वो हमारी आत्मा है, वो मौलिक अधिकारों की आत्मा है। So friends, today we discuss the most important articles which are given in the Indian Constitution. आज हमने सभी महत्वपूर्ण जो अनुच्छेद हैं भारतीय संविधान के, उनके बारे में डिस्कस किया है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पूरी जो वीडियो है अच्छी लगी होगी, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और जो बेल आइकन है उसको आप ज़रूर प्रेस करें ताकि कोई भी वीडियो जो मैं ड-, अपलोड करूं वो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आए। जय हिंद, जय भारत।